हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम सभी स्टूडेंट के लिए लेकर आ चुके हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर आप सभी के, जो कि Rajasthan board के पेपर स्टार्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे आपका जो कि आठ तारीख को आपका कल होने वाला है, जो कि आपका पेपर यहाँ पे हिंदी का, तो हिंदी का हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करने वाले हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे बच्चों, यहाँ पे खंड आ दिया गया है, खंड आ दिया गया है। तो खंड आ बहु, देखिए बहुविकल्पीय प्रश्न यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं। तो आपको यहाँ पे एक दिया गया है, आ, निम्नलिखित देख सकते हैं, निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़कर दिए गए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए। तो आपको यहाँ पे एक देख सकते हैं, यहाँ पे अपठित गद्यांश दिया गया है। तो इसमें आपका पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पे पूछा गया है उपरोक्त उपरोक्त गद्यांश का उचित शीर्षक है। तो उपरोक्त गद्यांश का उचित शीर्षक क्या होगा बच्चों, इसमें आपको ये छोटा सा दिया गया है गद्यांश, इसको पढ़कर लिखना है आपको। यहाँ पे देख सकते हैं उचित ये शीर्षक आपको पहली लाइन में ही मिल जाएगा, आप इसे गौर से पढ़ेंगे, इसे आसानी से आप गौर से। तो इसमें देख सकते हैं दिया गया शिक्षा का उद्देश्य, शिक्षा का उद्देश्य आपका ऑप्शन बा वाला करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल एक, एक नंबर का। इसके बाद आपका आता है question number second. Question number second यहाँ पे देख पा रहे होंगे आपको दिया गया है मानवीय मानवीय व्यक्तित्व को पूर्णता प्रदान करती है। तो पूर्णता क्या प्रदान करती है, तो यहाँ पे आपको प्रदान करती है शिक्षा। शिक्षा ही से ही मानव का आपका विकास होता है। फिर इसके बाद देख सकते हैं मनुष्य की मनुष्य की प्रगति मनुष्य की प्रगति का शेयर दिया जाता है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर आपको फिल कर देना है, इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ज्ञान ज्ञान चेतना को। ठीक है, तो आपको इस प्रकार से ये क्वेश्चन पूरे टिक कर लेने हैं, पूरे सही हो जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन भी दिया गया, फाइव करके और सिक्स करके देख सकते हैं, जो कि छठवां वाला दिया है शिक्षा का उद्देश्य है, तो ये आपको लिख देना है, जो कि इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर इसके बाद हम आपको बता देते हैं इसका नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि मैं आपको ये प्रैक्टिस पेपर लाया हूँ आपकी प्रैक्टिस के लिए, लेकिन इसी क्वेश्चन में से आपका इसी पेपर में से पूरा पेपर आपका आने वाला है कल के पेपर में, तो आपको ये अच्छे से तैयार कर लेना है। फिर इसके बाद आपका देख सकते हैं इसका जो कि खंड आ का आपका उसी का दूसरा ही क्वेश्चन है, निम्नलिखित अपठित गद्यांश दिया गया है, इसको पढ़कर आपको प्रश्न उत्तर पुस्तिका में फिल कर देना है। ठीक है, तो आपको ये यहाँ पे देख सकते हैं एक दिया गया है, यहाँ पे यहाँ पे पद्यांश दिया गया है, तो इसे आपको पढ़ लेना है। आपको यहाँ पे पहले सर्वप्रथम क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये आपका जो कि पद्यांश किस पुस्तक से लिया गया है, तो इसके बारे में आपको लिख देना रहेगा। फिर यहाँ पे देख सकते हैं इस अवतरण में मनुष्य को माना गया है, तो मनुष्य को क्या माना गया है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे आपको फिल कर देना है आपका करेक्ट आंसर, आपको सा वाला आंसर यहाँ पे फिल कर देना है। ठीक है, आपका सा वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। फिर इसके बाद आपका आता यहाँ पे आता है क्वेश्चन नंबर सी का, यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है कवि के अनुसार कवि के अनुसार पशु प्रवृत्ति है, तो इसके इसका करेक्ट आंसर आपको फिल कर देना है, जो कि हो जाएगा ऑप्शन बा वाला। यहाँ पे ऑप्शन आप बा फिल कर दीजिए। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ दिया गया है आप आप ही आप कर आप ही आप चलें, या करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पे और क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इन्हें आपको प्रैक्टिस आपको कर लेना है, इसको आपको अपने हिसाब से फिल करना है, जो कि आपकी ये तैयारी के लिए है पेपर, तो आप ये फिल कर लीजिएगा। देखिए बच्चों, यहाँ पे आपका आता है क्वेश्चन नंबर सेकंड, जो कि है निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन पूछा गया है, एक देखिए एक समी एक सीमित क्षेत्र में बोले जाने वाले भाषा के स्थानीय रूप को डैश डैश कहा जाता है, तो करेक्ट आंसर आपको फिल कर देना है। यहाँ पे आपका आ जाएगा क्षेत्रीय भाषा, आपका क्षेत्रीय भाषा आ जाएगा। फिर इसके बाद आपका आता है यहाँ पे question number second. Question number second हो जाएगा भाषा के शुद्ध और शुद्ध और सार्थक रूप, सार्थक स्वरूप का निर्धारण डैश होता है, तो यहाँ पे आपका क्या कहलाता है, तो ये आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा व्याकरण हो जाएगा। फिर इसके बाद आपका थर्ड वाला क्वेश्चन हो जाएगा जो कि यहाँ पे हो जाएगा संध्या हो संध्या हो गई है, यहाँ पे वाक्य वाक्य में डैश शब्द डैश शब्द यहाँ पे हो जाएगा सकते थे, तो ये आपको करेक्ट आंसर हो जाएगा व्यंजना हो जाएगा करेक्ट आंसर यहाँ का। और यहाँ पे देख पा रहे हैं वो फोर्थ क्वेश्चन भी दिया गया, तो फोर्थ क्वेश्चन आपको फिल कर देना है और फिफ्थ भी फिल कर देना है आपको अपने हिसाब से। और यहाँ पे फोर्थ वाले का आंसर मैं बता देता हूँ, यहाँ पे हो जाएगा लक्षण आ जाएगा आपका करेक्ट आंसर। तो आपको इस प्रकार से आंसर फिल कर लीजिएगा। फिर इसके बाद आपका आता है question number third. Question number third में आपसे पूछे गए हैं important question. देखिए बच्चों यहाँ पे आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि पार्ट स्टार्ट हो रहा है पेपर का, तो यहाँ पे आपको फिल कर देना है निम्नलिखित निम्नलिखित लघु उत्तरीय यहाँ पे लघुत्तम जो कि प्रश्न दिए गए शॉर्ट आंसर में पूछे गए हैं, तो आपको फिल कर देना है। तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन आ जाएगा जो कि यहाँ पे पूछा गया है निम्न निम्न परिभाषिक निम्न परिभाषिक शब्दों के अर्थ लिखिए। तो यहाँ पे अर्थ लिखना है आपको, यहाँ पे जो कि हाफ मार्क्स का पूछा गया है, यहाँ पे हो जाएगा राजपत्र। राजपत्र शब्द के लिए पर यहाँ पे हो जाएगा परिभाषिक शब्द लिखिए, तो यहाँ पे इसको फिल कर देना है। फिर इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड। थर्ड में हो जाएगा शेर के बच्चे। शेर के बच्चे का यहाँ पे वास्तविक नाम क्या था, तो ये आपको फिल कर देना है जो कि आपके पार्ट में दिया गया है। फिर देखिए बच्चों यहाँ पे आपका आता है question number four. Question number four में पूछा गया है आलेख किसे कहते हैं। फिर यहाँ पे आ जाएगा फिफ्थ नंबर क्वेश्चन जो कि फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है यशोधरा बाबू ने किस किशोरनंदा की कौन सी अदा सीखी। फिर यहाँ पे फिफ्थ वाला क्वेश्चन सिक्स्थ वाला क्वेश्चन भी दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जो कि फिफ्थ सेवन्थ नंबर पूछा गया यशोधरा बाबू ने गोल गोल मार्केट को छोड़ने से छोड़ने से इनकार क्यों कर दिया। फिर ये आपको ये जो कि यहाँ पे सातवां आठवां करके दसवां क्वेश्चन दिया गया है, तो यहाँ पे आपको पूरे आंसर ये फिल कर देना है। आपको बिल्कुल ईजी आंसर है, आपको एक एक शब्द में लिखना है, क्योंकि आप हिंदी का पेपर है, क्योंकि हिंदी में ज़्यादातर आपके हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स नहीं आते हैं और हिंदी का पेपर है, आपके बाकी के पेपर आपके ख़राब गए होंगे जैसे बाई चांस, तो आपको इनमें से हिंदी के पेपर में आप जो कि गेन कर सकते हैं आपके मार्क्स, ठीक है। तो क्योंकि ये हिंदी का पेपर है तो आपका ईजी ही आता है, ज़्यादा कठिन नहीं आता है। आपने पढ़ा हुआ ग्रामर वगैरह तो आपके पूरा पेपर बन जाएगा। और आपको हिंदी में जैसे पूछा जाता है तो आपको एक शब्द में आंसर पूछा गया तो एक शब्द में ही लिखना है, उसमें ज़्यादा आपको महाभारत लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको उतना ही आंसर लिखना है, क्योंकि उसमें आपका जैसे सही भी होगा आपका आंसर तो उसमें मार्क्स काट लिए जाते हैं। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर खा आता है जो कि खंड वाह है। तो यहाँ पे निम्नलिखित यहाँ पे देख सकते हैं लघुरात्मक हो जाएगा प्रश्नों के उत्तर जो कि चालीस शब्द में लिखना है यहाँ पे, तो आपको चालीस शब्द में ही लिखना है, पचास से आपको बढ़ाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं पहला जो कि फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। देखिए यहाँ पे पूछा गया है रेडियो और टेलीविज़न समाचार की परिभाषा शैली की विशेषताएं लिखी। थी। टेलीविज़न देख सकते हैं, रेडियो और टेलीविज़न में किस प्रकार के समाचार आपसे पूछे जाते हैं, भाषा होती है तो वहाँ पे आपकी हाई जो कि हाई प्रोफाइल वाली आपकी जो कि भाषा वहाँ पे रहती है, तो उस प्रकार से आपको ये लिख देना है किस प्रकार से आप रेडियो परिभाषा समझते हैं। और इसके बाद आता है पाँचवा नंबर का क्वेश्चन जो कि हो जाएगा पत्रिकार्य लेखन के लेखन से आप क्या अभिप्रिय है, तो आपको ये लिख देना है। फिर यहाँ पे आपका आता है छठवां क्वेश्चन जो कि हुई बढ़ती हुई महंगाई विषय पर एक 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 संक्षिप्त लेख लिखना है तो यहाँ पे आप लिख दीजिएगा बढ़ती हुई महंगाई के बारे में किस प्रकार से, ऐसे अभी अभी के समय में आपका पेट्रोल डीजल के भाव ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो इस प्रकार से आप दो लाइन में लिख सकते हैं ये आंसर बिल्कुल छोटा सा। इसके बाद आता है सातवां क्वेश्चन, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सातवां और आठवां क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ पे रस की रस की पुतली किसे और क्यों कहा गया है तो आपको लिख देना है आपके जो कि पार्ट में दिया गया है पार्ट में से। तो ये आपके आंसर यहाँ पे दिए गए हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है यशोधरा बाबू किस नंदा के पटट विषय हैं और उपहार देखिए यहाँ पे हो जाएगा उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए, यहाँ पे सिद्ध करना है आपको, सिद्ध कर कीजिए दिया गया है। और यहाँ पे आपका फोर्थ जो कि है बारहवां वाला क्वेश्चन, तो यहाँ पे बारहवां वाला क्वेश्चन भी आपको लिख देना है। यहाँ पे हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा आनंद यादव, यहाँ पे हो जाएगा आनंद यादव का पाठशाला में विकास, यहाँ पे हो जाएगा विश्वास, विश्वास क्यों बढ़ते बढ़ने लगा, तो आपको ये पूरा लिख देना है आंसर। और इसके बाद आपका आता है यहाँ पे question number second, question number second जो कि इसमें खंड सा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, सा आंसर आपका जो कि लॉन्ग आंसर यहाँ पे है आपके, जो कि निम्नलिखित में से दीर्घ उत्तरीय आपके प्रश्न हैं, तो ये आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया गया है, चौदहवां क्वेश्चन है, तो ये आपको अच्छे से तैयार करके लिख देना है, ठीक है। ये आपका आंसर तैयार करके जरूर लिख लीजिएगा। फिर इसके बाद हम आपको बता देते हैं सिक्सटीन क्वेश्चन भी दिया गया है, तो सिक्सटीन क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है। रघुवीर सहाय, रघुवीर सहाय की कवि परिचय लिखिए, तो यहाँ पे लिखना है आपको, यहाँ पे हो जाएगा जो कि इसमें अथवा करके क्वेश्चन दिया है, धर्मवीर भारतीय का लेखक, लेखक परिचय लिखिए, तो आपको परिचय लिख देना है। और यहाँ पे आपका स्टार्ट देख लीजिए बच्चों, यहाँ पे आपका खंड दा स्टार्ट हो रहा है जो कि छः नंबर में आपका ये पूछा गया है। तो यहाँ पे सत्रहवें क्वेश्चन, सेवनटीन क्वेश्चन है, निम्नलिखित पद्यांश की, पद्यांश की प्रसंग, प्रसंग व्याख्या कीजिए, तो आपको व्याख्या कर देना है। यहाँ पे व्याख्या पूछी गई है, तो इसकी व्याख्या आपको जो कि यहाँ पे प्रसंग लिखना है, संदर्भ और प्रसंग। आपको ने चैप्टर वगैरह पढ़े होंगे तो उसमें आपको ये दिया गया है कि आप जो, जो कि यहाँ पे इसके चैप्टर के लेखककार कौन है, इस प्रकार से चैप्टर का नाम ये आपको लिख देना है, ठीक है। फिर इसके बाद आपको हिंदी में भी उसका कन्वर्ट करके आप लिख दीजिएगा। और यहाँ पे आपका एटीन क्वेश्चन यहाँ पे देख सकते हैं, निम्नलिखित गद्यांश एवं सप्रसंग व्याख्या यहाँ पे आपको लिख देना है। यहाँ पे देख सकते हैं इसको पढ़ के आपको अथवा करके भी क्वेश्चन दिया गया है, तो ये आप लिख लीजिएगा, ठीक है। आपको ये मालूम होगा किस प्रकार से लिखना है, बिल्कुल ईजी है। और अगर आपको इसके आंसर चाहिए तो आंसर आपको हम जो कि वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी ही गई है, तो वहाँ पर आप जाके बिल्कुल PDF डाउनलोड कर सकते हैं आंसर का। यहाँ पर देख सकते हैं दिया गया है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान की ओर से उच्च माध्यमिक शिक्षा 2022 हेतु आवश्यक परीक्षा सामग्री सामग्री की आपूर्ति करने हेतु निविदा यहाँ पे हो जाएगा निविदा का एक प्र, यहाँ पे प्रारूप तैयार कीजिए। तो यहाँ पे निविदा लिखना है आपको, ये लिख दीजिएगा। अथवा करके भी क्वेश्चन दिया गया है तो ये भी आपको लिख देना है। ये आपका एक प्रकार से एप्लीकेशन है जो कि आप इंग्लिश में एप्लीकेशन बोलते हैं, इसे लिख देना है, पत्र जैसे बोलते हैं अपन। और यहाँ पे जो कि बीसवां क्वेश्चन है जो कि निम्नलिखित विषय ये आपको निबंध लिखना है जो कि 300 शब्द का पाँच अंक में पूछा गया है। तो यहाँ पे आपका पहला देख सकते हैं, यहाँ हो जाएगा, यहाँ पे दिया है वैसा यहाँ पे वैश्विक महामारी के दौरान ऑनलाइन शिक्षा। तो ऑनलाइन शिक्षा आपको किस प्रकार से आपको कर दी करी गई है, आपने की है, तो वो आपको लिख देना है। ऑनलाइन शिक्षा जैसे आपकी ऑफलाइन करते हैं तो ऑफलाइन में तो थोड़ा सा ठीक रहता है, लेकिन ऑनलाइन में थोड़ा सा आपका वो अट्रैक्टिव नहीं हो पाता है, टीचर से आपका उतना कॉन्टैक्ट नहीं बन पाता है ऑनलाइन शिक्षा में, तो उस प्रकार से आप लिख दीजिएगा। और यहाँ पे आपका नेक्स्ट आता है बारह नंबर का है स्वच्छ भारत अभियान। स्वच्छ भारत अभियान आपको मालूम ही है किस प्रकार से है चल रहा है, किस प्रकार से चलाया जा रहा है।
तो ये लिख देना है विद्यालय और अनुशासन हो जाएगा, विद्यालय में अपन को अनुशासन किस प्रकार रखना चाहिए, तो ये आपको ज़रूरी है, तो आप ये लिख दीजिएगा, ठीक है। तो आपको ये इस प्रकार से आपका पेपर था। और अगर आपको इसको आंसर चाहिए तो आंसर आप मैं आपको वेबसाइट पे दिया गया है, तो वेबसाइट पे जाके डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, तो वहाँ पे जाके आप जरूर देख लीजिएगा, PDF डाउनलोड कर लीजिएगा। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इसी प्रकार से हम आपको रेगुलर आपको वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का। तो सो आपको जो कि बाकी के चैप्टर जो कि पहले हम आपको बाकी के सब्जेक्ट के PDF भी प्रोवाइड कर चुके हैं, तो उसी में से आपका पेपर आया था, तो इसमें को आपको इसको भी तैयार जरूर कर लेना है। सो मिलते हैं नई वीडियो के साथ। So thank you so much.